हलो एव्रीवन एंड वेलकम बैक तो यूजी सिनेट मैंटोर गाईज आप सभी की यूजी सिनेट की फाइनल आंसर कीज आ चुकी हैं इन फाइनल आंसर कीज के आने के बाद आप सभी के लिए एक बहुत बड़ी गुड्निस देने वालों से भी को मैं मैंने देखा कि काफी सारे कोशन जो है वो ड्रॉप की गए ऐसे में आप सभी के जो माक्स हैं वो चार से लेकर के किसी की दो नंबर किसी की चार नंबर किसी की छे नंबर किसी के दस नंबर तक बढ़ने के चांसिस हैं इस से ज़्यादा भी बढ़ सकते हैं अब ये माक्स कैस किस किस के बढ़ेंगे आज किस वीडियो में complete information देने वाला हूं और completely NTA के द्वारा जो official information दी गी थी उसी के basis पर दूँगा अपनी तरफ से कोई बात है हमें आपर add नहीं करने वाला किस तरीके से बढ़ने वाले आप सभी के मार्स बढ़ने वाले और इस वजए से जो है यह यह वीडियो आप सभी की लिख तरीके से गुड़ नहीं है तो आप इस website का जो पेज है इसको refresh कर लो एक बार जैसे आप page refresh करोगे आपको answer की जहां पर दिख जाएंगी इनको upload कर दिया गया है आप download कर सकते हो easily तो यहां पर आप किस तरीके से marks बढ़ेंगे मैं आपको बता दूँ काफी सारे ऐसे subject मैंने देखे हैं जिसमें question drop हुए है आप जैसे example के तो आप देखेंगे इस question का option नमबर थर्ड है फोर्थ है वहने इस तरीके से किसी question का है कि option given है right और कहीं कि इप डी लिखा हुआ है डी का मतलब है question drop कर दिया है एंटी ने क्योंकि question गलत था या तो question गलत है तो चारो option गलत given थे वहाँ पर इस वजह से question को drop कर दिया गया है और जिस भी question को drop किया गया है तो उस question के marks उन students को दिये जाएंगे जिन्होंने इस question को attempt किया होगा मतलब आपको attempt करना जरूरी कर आपने attempt नहीं किया तो इस question के marks आपको नहीं है तो यहाँ पर अगर question के आगई डी लिखा हुआ है इसका मतलब आप यह मान के चलो कि इस question के आपको plus two marks मिलने वाले हैं तो यह जो मैं दिखा रहा हूँ यह आप अपने subject के आइबर चेक कर लेना पाइल आंसर कीज में यह मैं commerce का दिखा रहा हूँ shift two वाले case में यहाप आप देख सकते हैं option number d जो था यहाँ पर जो drop question है उसके सभी को marks मिलने वाले हैं और इसके लावा इस shift में कोई drop नहीं दिखा मुझे आप यहाँ पर देख सकते हूँ मिलने वाले हैं तो यह आप सब्सक्राइब काफी बड़ी good news है क्योंकि कहीं न कहीं आप सभी कुछ दिख का advantage मिलेगा और आपके marks बढ़ेंगे एक सब्सक्राइब कर लो यह मार्क्स आपको मिलने वाले हैं तै है मिलेगा ही मिलेगा इसके लाब जो भी आपका कर लेना option number one and two correct है इस तरीके से कोई question drop हुआ जैसे यहां पर आप देखे तो question number जो यह है वो ड्रॉप हुआ है तो इसके marks आपको दिये जाएंगे सभी को मिलेंगे marks तो यह आप सभी के लिए good news है आप इसको whatever से check करो आप देखू है यहां पर मैं बता दू एन ने information bulletin के ज question जिन्हेंने question attempt कियाता सरफ उन्हीं को दिये जाएंगे सबको नहीं मिलेंगे जिन्हों attempt कियाता उन्हीं को दिये जाएंगे लगाया है उसके marks आपको दिये जाएंगे कोई गलत option चूज कर लिया था उसके marks आपको नहीं दिये जाएंगे तो यह मैं आपको बिल्कुल official update दे रहा हूँ official notification से पढ़ गया आपको समझा रहा हूँ तो यह है आपको पता है कि कितने marks आपके बन रहे हैं उसके recording आप देख लो और cut off मुझे लगता है आप थोड़ी से जादा जाने वाली है इसका simple से reason यह है कि एक तो आप सभी का आप जितने भी students in this paper को appear किया है सभी लोग जानते हैं कि इस बार काफी ज्यादा time मिला था आपको preparation करने का क्योंकि exam जो है आपका दुबारा से हुआ था री exam हुआ था तो ऐसे में काफी सारे students ने काफी अच्छे से पढ़ाई करके अच्छे से exam दिया है तो मुझे लग रहा है कि मैंने analysis भी किया था आप सभी को पता है मैंने आप से वोटिंग करवाई थी कि कितना कितना आप score कर रहे हैं तो आप भी पता चला था कि काफी अच्छे score कर रहे हैं काफी सारे students तो इसका मतलब है कि final answer की जाने के बाद अब मैं आपको एक बार और protection दे दूँगा कल परसों में ताकि और exact idea लग सके इसके लाब अगर जगर आप यूजिस ने December 2024 की त्यारी करें तो इससे बड़ा offer आज तक नहीं दिया है हमने आपको फ्लैट 50% बिल्कुल फ्लैट 50% एक रुपए भी उपर ज्यादा नहीं फ्लैट 50% off मिल रहा है सिर्फ सिर्फ एक दिन का offer याद रखिए सिर्फ सिर्फ ए आपको पेपर वन कॉमर्स मैनेजमेंट एंड पॉलिटिकल साइंस की त्यारी करवाई जाएगी कंप्लीट कंटेंट बाइलिग मिलेगा अंडेड मॉक्तेस में प्रेक्टिस करने के लिए पीडिया नोट्स में आप किसी भी कोर्स में आप इन्रोल करें तो मैं आपको यह होगा ए रोकाट कि एकलीस्त आप कॉंबो कोस में क्योंकि क्या होगा तरवे अपके जो कॉर्स है वह आप सभी के लिए कॉम्बो कोर्स है और at least six month का कॉर्स आप जोइन कर सकते हैं क्योंकि अभी offer चर लाए और इसके लावा जो exam है वो दिसमबर में ना होगा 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 तो ऐसे में आपके पास enough time होगा preparation करनेगा तो six month at least six month कोर्स जोइन करिए या फिर आप कॉम्बो को से इंडोल करें बेस्ट रहेगा किस तरीके से इंडोल कर सकता आपको simply google play store से exam and और app install करने है अगर आप ios यूजर है तो इसका link भी आपको इसी वीडियो के description box in comment box में देखने को मिल जाएगा so thank you so much for watching this video share this video with all net experience and guys subscribe for UGC update and assistant professor job updates build a firm below next video me till then keep watching UGC net mentor thank you so much